नमस्कार, कैसे हैं आप? नीतीश कुमार ने सुप्रीम कोर्ट में आकर आनंद मोहन की रिहाई के पक्ष में बड़ी-बड़ी दलीलें दी है। नब्बे के दशक का बिहार का सबसे बड़े माफियाओं में से एक आनंद मोहन। आनंद मोहन पर आरोप नहीं, सत्यापित हुआ लोअर कोर्ट और high court से फांसी की सजा कि उन्होंने तत्कालीन बिहार के गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया की मार मार करके, पीट पीट करके, भीड़ को प्रवोक करके हत्या करवा दी। जी कृष्णैया गोपालगंज के डीएम थे और पटना से मीटिंग से लौट रहे थे, मुजफ्फरपुर में उनकी हत्या कर दी गई। यह बिहार में लालू के जंगल राज का दौर था, जातिवाद का दौर था और उस दौर में जी कृष्णैया गोपालगंज, जो लालू प्रसाद यादव का गृह जिला है, उसके डीएम हुआ करते थे। और मुजफ्फरपुर में मुजफ्फर उस इलाके के माफिया छोटन शुक्ला की हत्या के बाद उसके बॉडी को लेकर के प्रदर्शन चल रहा था। जी कृष्णैया उसी समय पटना से मुजफ्फरपुर होते हुए गोपालगंज जा रहे थे। जी कृष्णैया दलित अधिकारी थे, आईएएस अधिकारी, और उसके बाद लालू यादव के खिलाफ एक मुहिम चला तो लालू ने इसे पलट दिया कि दलित की हत्या, दलित आईएएस की हत्या करवा दी गई। लालू इसे लेकर के अपने विरोधियों पर ही कूद पड़े। बाद में नीतीश जंगल राज के खिलाफ, लालू यादव के खिलाफ बिहार के उभरते नेता बने और उस आनंद मोहन को साथ लिए। कहते हैं कि दरअसल आनंद मोहन लालू प्रसाद यादव के लिए ही काम करते थे। लालू उस समय जातिवाद के सबसे बड़े नेता थे। भूरा बाल साफ करो की बात करके बिहार में भूमिहार, ब्राह्मण, राजपूत और कायस्थ के लिए लाला शब्द का इस्तेमाल करके भूरा बाल वो इस्तेमाल करते थे और ये नारा खूब चला। उस समय बिहार जातिवाद के जहर में था। आनंद मोहन उसी का फायदा उठा करके ऊंची जाति के राजपूतों के नेता बने और वो जम करके एकमात्र नेता थे जो लालू के खिलाफ बड़ी आवाज बोलते थे। उस समय उनकी पत्नी लवली आनंद उस समय जवां थी और दोनों हीरो हीरोइन की तरह बिहार में रॉबिन हुड की तरह नजर आते थे और अपर कास्ट के लोगों ने उन्हें हाथों हाथ ले लिया। उस दौर में भी कई बार यह सुगबुगाहट होती थी कि क्या आनंद मोहन लालू यादव के लिए काम कर रहे हैं। राजनीति में अक्सर यही होता है, जो सही मायने में दुश्मन दिखाई देता है वो आपका दोस्त होता है, आपका भला करने वाला होता है। इसीलिए आज की दौर में अक्सर ओवैसी के लिए कहा जाता है कि वो bjp के लिए काम करते हैं। ओवैसी जितना प्रवोक करते हैं मुसलमानों को, bjp को उतना फायदा होता है। ठीक उसी ढंग से नब्बे के दशक में आनंद मोहन जितना बोलते थे, लालू के पक्ष में लोग उतना ही पिछड़े वर्ग के लोग खड़े होते थे। ये कहानी मैं क्यों सुना रहा हूं? दरअसल ये नब्बे के दशक का वो दौर था जिसमें दिखाई तो ये दिया कि आनंद मोहन लालू यादव के खिलाफ खड़े हुए, लेकिन बाद के दौर में वही आनंद मोहन लालू प्रसाद यादव की पार्टी में शामिल हुए। उनकी पत्नी आज आरजेडी की विधायक हैं। उनके बेटे के लिए आरजेडी में उनके बेटे भी शामिल हैं और उनके बेटे की शादी में पूरा जश्न लालू परिवार के सपोर्ट का दिखा। माना जाता है कि नीतीश कुमार को यह प्रेशर में लालू यादव ने यह काम करवा दिया। कमाल है ना। दरअसल राजपूत वोट को पाने के लिए लालू प्रसाद यादव ने आनंद मोहन की रिहाई नीतीश कुमार से प्रेशर करवा के करवाई। बिहार में अगड़ी जाति में राजपूत का एक बड़ा वर्ग का सपोर्ट लालू के साथ रहा है। रघुवंश प्रसाद सिंह आरजेडी के कद्दावर नेता रहे, एकदम लालू स्टाइल में बोलते थे संसद में। अब रघुवंश बाबू नहीं रहे। अपने जीवन के आखिरी समय में रघुवंश बाबू लालू के बेटों से नाराज चल रहे थे। माना जा रहा था कि इसीलिए राजपूत वोट जातिवादी बिहार में उन रघुवंश बाबू के कारण छिटक चुका है लालू के खिलाफ। जगदानंद सिंह बिहार के आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, प्रदेश अध्यक्ष हैं। जगदानंद सिंह भी लालू के बड़े बेटे से नाराज रहे। जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर सिंह नीतीश सरकार में मंत्री रहे और उन्होंने जमकर कई बार नीतीश कुमार के खिलाफ मुहिम चलाया। आज भी वो खुल्लम खुल्ला नीतीश कुमार के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन कभी भी लालू ने या फिर लालू के बेटे ने सुधाकर सिंह पर दबाव नहीं डाला। जगदानंद सिंह से नहीं कहा कि अपने बेटे को संभालिए। ये किससे? इसलिए कि जातिवादी बिहार में कैसे जातिगत समीकरण तय किया जाता है। क्योंकि सुधाकर सिंह के खिलाफ यदि कार्रवाई हो गई तो राजपूत वोट आरजेडी से नाराज हो जाएगा, जो कुछ उसे मिल रहा है। और उसी को साधने के लिए आनंद मोहन की रिहाई करवाई गई। अब महत्वपूर्ण यह है कि जिस बिहार में जातिवाद का प्रभाव हमेशा रहा। नब्बे के दशक के उस माफिया की रिहाई के लिए नीतीश कुमार आगे आ रहे हैं और लालू चुप्पे चापे तमाशा देख रहे हैं। अब सुप्रीम कोर्ट में नीतीश कुमार ने यह कह दिया है कि जी कृष्णैया की रिहाई में कुछ भी गलत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में नीतीश कुमार को नोटिस जारी किया था, बिहार सरकार को नोटिस जारी किया था। उमा कृष्णैया जो जी कृष्णैया की पत्नी है, विधवा हैं, उन्होंने कहा कि वो दलित हैं, बिहार में उनके पति ने सेवा दिया, ये उनके पति का अपमान है, ये दलितों का अपमान है और ये याचिका सुप्रीम कोर्ट में लेकर के पहुंची उमा कृष्णैया। तो माहौल ये बन गया कि यदि सुप्रीम कोर्ट इसे जस्टिफाई कर देता है जो 2022 में जेल मैनुअल में सुधार करते हुए नीतीश कुमार लेकर के आए, माना जाता है कि जेल मैनुअल में सुधार ही नीतीश कुमार ने सिर्फ और सिर्फ आनंद मोहन की रिहाई के लिए किया, लेकिन नीतीश ने सुप्रीम कोर्ट में तर्क दिया कि सिर्फ आनंद मोहन नहीं, 27 और लोगों को रिहा किया गया है और छप्पन और लोगों ने रिहाई की मांग की है, नौ और लोगों को छोड़ा जाएगा। तो जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में आनंद मोहन के लिए तन गए हैं नीतीश कुमार, उसमें नीतीश पाएंगे क्या? क्या राजपूत वोट नीतीश को मिलता है? नीतीश तीन से चार परसेंट अपनी जाति के वोट के बल पर बिहार की सत्ता पर काबिज हैं। दरअसल लालू अपना एजेंडा चल नीतीश को चलाने के लिए ऐसे ही मजबूर कर रहे हैं। महत्वपूर्ण ये है कि फिर दलितों का वोट किधर खिसकेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने यदि नीतीश कुमार को फटकार लगा दी इस मामले में तो उसकी चोट किसे लगेगी? क्या लालू प्रसाद यादव को लगेगी? ऐसे में साफ दिखता है कि लालू के दोनों हाथ में लड्डू है और नीतीश सुप्रीम कोर्ट में जलालत के लिए तैयार हो जाएंगे। इस तरह के मुद्दे पर नीतीश का तन जाना, अकड़ जाना सुप्रीम कोर्ट में चौंकाता है कि सामाजिक न्याय की बात करने वाले लोग सुप्रीम कोर्ट में आकर क्या खेला खेलते हैं। और फिर राजनीति का वो रहस्य खुलता है कि सालों तक ये आनंद मोहन दरअसल किसके लिए काम कर रहे थे। आनंद मोहन नब्बे के दशक में जितना आग उगलते थे उतना फायदा उन्हें होता था। महत्वपूर्ण ये है फिर वो आनंद मोहन अग्रों के नेता क्यों नहीं बन पाए? अब जिसके खिलाफ वो कूदते थे, क्या उन्हीं के लिए खेलते थे, उन्हीं की गोद में खेलते थे? यह रहस्य भी लगातार खुलता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में लालू प्रसाद यादव ने सही मायने में नीतीश कुमार को नग्न कर दिया है और फायदा खुद उठा रहे हैं। ये नीतीश का यूं अकड़ जाना, यदि सुप्रीम कोर्ट ने हेकड़ी टाइट कर दी तो पूरा खेल खुल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।